नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में आज हम आपके लिए बहुती जवर्दस वीडियो लेकर आए है खूब पैसा कमाना है तो रोज सुबह उठते ही इस मंतर को तीन बार बोला करें माता लक्षमी घर को पैसों से भर देगी तो आपको अमीर बनने से, धनवान बनने से, करोड़ बती बनने से या कुछ भी कहें उसे बनने से आपको कोई भी नहीं रोख सकता है दोस्तों ये एक मंतर ऐसा मंतर है जिसे केबल जाब कर लेने मातर से ही व्यक्ति की हर प्रकार की समच्छा दूर हो जाती है हर प्रकार की आर्थिक तंगी दूर हो जाती है हर समच्छा करने वारण हो जाता है दोस्तों सास्त्रों में बताये गए उपायों का यदि आप पूरे विदी विदान से पालन करते हैं तो आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा वे साती सात आपके भागे उदे के होने के आसार भी बढ़ जाते हैं भागे उदे के साथ साथ आपकी किस्मत के सभी सितारे चमकने लगते हैं इसलिए प्रतेएक वीडियों में हमारे दुवारा बताये के पूरे उपायों को पूर्ण सा सुने पूरी वीडियो देखे ताकि आपको पूर्ण जानकाली हो सके वैसे तो धन प्राप्ती के लिए माता लक्षमी को याद किया जाता है माता लक्षमी की पूजा बड़े विदी विदान से और पूरे सज्चे मन से सरदावाव से की जाती है लेकिन माता लक्षमी के साथ साथ नारायन यानि श्रीहरी विश्णों जी के भी पूजा करनी चाहिए ताकि आपको हर प्रकार का सोभाग्य वे शुक्र समर्दी वे शांती प्राप्त हो सके साथी धन कमाने की सभी मनुकामनाएं आपके पूर्ण हो सके। तरीकों से उठते हैं, उनके जीवन में तो कभी भी धन आ ही नहीं सकता, वे लोग तो कभी अमीर हो ही नहीं सकते। इसलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे मंत्र के बारें बताने जा रहे हैं, जिससे आप यदि सुबह उठते ही तीन बार बोल दिया, तो आपके जीवन के सभी समश्यां खत्म हो जाएंगी, नेगेटिव उठता, जितनी भी नकारातमक उठता होती हैं, वे सभी आपके घर से, आपके उपर से, आपके परिवार पर से, सदा के लिए चली जाएंगी, और साथ ही साथ, आपके घर में सरफ और सरफ यानि कि सकारतमक्ता का ही वास होगा, दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि आपके हातों में ही, मनुष्य के हातों में ही भगवान का वास होता है, माताल लक्षमी, भगवान विश्णू और ब्रह्मा जी का वास होता है, इसलिए दोस्तों सुबह उखते ही आपको अपन दोस्तों जैसे ही आप इस नियम को धरन करेंगे सुबह उसते ही हातों को देख करके इस मंत्र का जाप करना शुरू करेंगे तो आपके जीवन से सभी समझ्याय सुलजनी शुरू हो जाएंगी घर में धन आने के नए नए मार खुलने लगेंगे दोस्तों तीन बार मंत्र पूरा हो जाए उसके बाद आप दोनों हातों को आपस में मल करके अपने चेहरे पर और अपने शिर पर अवश्य लगाएं इससे आपको सभी देवी देवताओं का माता लक्षमी सरस्वती और भगवान विश्णु के मिले जुले सवरूप के आशि सवरूप के इस बने रहते हैं यहीं कोई व्यकती प्रते दिन इस मंत्र का तीन बांग जाब करता है जाता को मारत को माता लक्षमी खुद ही अपने आशिर्वास से संचित कर देती है अर्थात जिस मांग से भी पैसा आ सकता है उस मांग से बर-बर के अपके घर में पैसा आने लगता है सब पर फार के बरसने लगता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे में जाज़े धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जाए बजरन बली